टीम इंडिया के कैप्टन विराट कोहली को न सिर्फ दुनिया का सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज माना जाता है, इसके साथ ही उनकी गिनती विश्व के सबसे शानदार कप्तानों में भी की जाती है। विराट ने भारतीय टीम की कमान तब संभाली थी जब साल 2014 में एम एस धोनी ने अचानक ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट Cricket से संन्यास की घोषणा कर दी थी। विराट ने पहले ही मैच में अपनी कप्तानी का खूब जलवा दिखाया था और एडिलेड टेस्ट में टीम को जीत के मुहाने पर पहुंचा दिया था, लेकिन निचले क्रम के बल्लेबाज एक के बाद एक आउट होते चले गए और भारतीय टीम मैच को काफी कम अंतर से हार गई थी। तब से अब तक विराट 55 टेस्ट मैचों में टीम इंडिया की कप्तानी कर चुके हैं, जिसमें से 33 मैचों में भारत को जीत हासिल हुई है। अगर आंकड़ों के करीब से देखें तो पता चलता है कि एक कप्तान के तौर पर विराट का टेस्ट Cricket में जीत का प्रतिशत 60 है, जो कि सबसे ज्यादा है भारतीय कप्तानों के रूप में। अब विराट ने खुद ही अपनी कप्तानी की विशेषताओं के बारे में बात की है, जिसमें उन्होंने अपनी कप्तानी से जुड़े कई राज खोले हैं। टीम इंडिया के ओपनर मयंक अग्रवाल के साथ बातचीत के दौरान विराट ने भी बताया कि उनकी और बाकी भारतीय कप्तानों की कप्तानी में क्या फर्क है। यहां विराट ने कहा कि कैप्टन कोहली की कप्तानी का एक्स फैक्टर है टेस्ट मैचों में लक्ष्य का पीछा करने वाला एटीट्यूड। जी हां, विराट ने आगे कहा कि वो हमेशा टेस्ट मैच जीतने के लिए मैदान पर उतरते हैं, ना कि उसे ड्रॉ करने के लिए। उसके लिए मैच को ड्रॉ करना आखिरी विकल्प होता है। विराट ने बताया कि मैं किसी भी परिस्थिति में अपने परिणामों से समझौता नहीं कर सकता। मैच को ड्रॉ कराना मेरे लिए सबसे अंतिम काम है। अगर आप मुझसे कहें कि आपको टेस्ट मैच के आखिरी दिन 300 रन चेज करने के लिए, तो मैं कहूंगा चलो इसका पीछा करते हैं। आपको हर सेशन में 100 रन ही बनाने हैं और अगर आप पहले सेशन में दो विकेट के नुकसान पर 80 रन बनाते हैं तो बाद के दो सेशन में आप आसानी से लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। विराट ने आगे बताया कि ड्रॉ के लिए मैं तभी जाता हूं जब चीजें ज्यादा खराब हो जाएं या फिर मैच का आखिरी घंटा बचा हो, जहां मेरे पास कुछ और करने का विकल्प नहीं है। मैं दिन के पहले मिनट में ड्रॉ के बारे में कभी नहीं सोचता। अगर आपको आखिरी दिन 300 रन चेज करने हैं तो आपके हाथ में 10 विकेट हैं, तो इसको ड्रॉ का कोई ऑप्शन नहीं है और ना ही मेरे लिए ये आगे होगा। एक खिलाड़ी के लिए हार का डर एक नकारात्मक चीज है जो उसे काफी नुकसान पहुंचा सकता है। अगर आप कुछ किए बिना ही हार मान जाते हैं तो यह आपकी मानसिकता को नुकसान पहुंचाता है। मेरा लक्ष्य यही होता है कि मैं लोगों को एहसास कराऊं कि वह कितने अच्छे हो सकते हैं और अगर पूरी टीम एक साथ खड़ी हो जाए तो आपको कोई नहीं हरा सकता। युवाओं के लिए भी कोहली का ये अच्छा संदेश है कि हार ना माने, परिस्थितियों को चैलेंज की तरह लें और उन पर विजय हासिल करें। तो दोस्तों, अगर आपको भी विराट की ये बात पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।